ओम सिरीगनी सैनम दूस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 दिसंबर शनिवार के रासी फल्क के बारे में कि यह दिन कुम रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण ज अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी चैनल ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम्बराशी वालों के लिए शनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शयोग प्राप्थ ह होगा जो आपको काफी सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत्साहित करेंगे दोस्तो आपको अपने कर छित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का दिन आर्थिक दरश्टी कौन से आपके लिए बहुती विरद्दी होगी आमंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा सामंजस बना कर रख पाएंगे दोस्तो आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वहें आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे जा दोस्तो साथी साथ धर्मिक क्रिया कलापों में विविरद्दी होगी और आप उनके ऊपर खर्च भी कर सकते हैं शंगर्ष करने के बाद कारों में आपको सफलता आज अवस्य ही प्राप्त होगी यदि आप किसी यात्रा के लिए जाने क प्राप्त होगा दोस्तों यह आप मान कर चलिए कि आज का समय पूर्ण रूप से आप के लिए हैं बस आपको अपना अच्छा प्रदसन प्रतेक छित्र में देना होगा ताकि आप उसके पैणाम सरूप प्राप्त हुए हर सुक को अच्छे से भोग सकें और इसी कारण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उर्जा के बल पर आप हर चिनोतियों का डट कर शामना भी करेंगे और उस पर आपको शफलता भी प्राप्त होगी जिससे आपके खुसी दूग नहीं हो जाएगी और आपका दिन काफी आनंद में बीतेगा दोस्तों बात कर लेत समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं दोस्तों परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्दी हो सकती हैं यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे-धीरे काबू में आ जैंगी या दोस्त तथा तनाव पूर्ण इस्तितियां जादा हो सकती हैं इसलिए किसी भी तरह का ठोस निर्ण लेने से पहले आपको कई बार सोच विचार आवस्थ से ही कर लेना होगा यह आपके लिए काफी फाइदेबंद साबित होगा दोस्तो साथी साथ क्रोध पर नियंतन एम वानी पर आपको आज सैयम रखनी की अतियाव शक्ता है अन्यता विवाद की इस्तितियां बन सकती हैं परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा लेकिन ध्यान रहें कि आपकी बातों से किसी को ठेस ना पहुँचे जिया दोस्तो अगर आप परिवार को जोड़ कर रखना चाते हैं तो आपको अपने जीवन में कुछ समझोतों के लिए तयार रहना होगा अन्यता इस्तिती आपके नियंतन से बहार हो सकती हैं आपको परिवार के लोगों के साथ धन सम्मंदित समस्याओं को भी सुल जाना होगा और अपनी और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तयार रहना होगा दोस्तो साथी साथ उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा प्रितिक्षा करनी होगी क्योंकि फिलाल उनके लिए अ अच्छा आफसर दिखाई नहीं दे रहा लेकिन आपको हिम्मत हारने की बिल्कुल भी आवश्कता नहीं है क्योंकि मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ केसी रहने वाली हैं दोस्तो यदि आप अपने प्रेमी प्रेमी का को नुकूल हैं दोस्तो आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों में गहनिश्टता आपको एक नए इस्पूर्ती प्रदान करेगी जीवन साती का भी आज आपको पूरा शहयोग प्राप्त होगा साती सात विवायत जातकों के लिए भी आज का द दोस्तो वैवसाए धन्दे में आज आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के अनेको योग बन रहे हैं ग्रहनक शत्रों के अनुपूल रहने से आसमिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं दोस्तो आपको पैसे के लेन देन में भी अधिक फायदा होगा रुके हुए सभी कर रहे आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो वैपार विस्तार की आज आप नहीं योजनाएं बनाएंगे वैपार को लेकर भी आज आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए काफी लाबदाएक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो भविश्य में चलकर आपके लिए काफी लाबदाइक साबित होंगे नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन भहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों बुद्धिमानी से आप उरजा सक्ती का ना हो और आपका जीवन काफी खुस में बना रहे दोस्तो साती सात यदि आप उम्र दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगासनों का भी सहारा लेना पढ़ सकता है और आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निरवत्र होने के बाद काले घोडे की नाल या नाव की कील से अंगूठी बनवा कर भगवान शनिदेव का इ अपनी माद्यमा उंगली में धारन करें जां दोस्तो ऐसा करने से भगवान शनिदेव के आशिरवास से आपको जल्द ही शुब फलोक की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहें वहुत या सनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको अवश्य ही विशेस लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शनिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश शनिदेव अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यमात